तक किस टाइप का आपको फ्लेक भन के मिल रहा है इसमें भुब देख बन के निकल रहा है बहतरी कम बना करके खाली बना के प्याली बना के देखिए किसा रॉल बंद रहा है बेहतरी इंक कॉलेटी से देखिए इसका कॉलेटी देखिए दोस्तों 6-7 रुपे का हमने मट्रियल दला ता उसमें कितना प्लेट पर आए देखिए या खुद सोच सकते हो कि आप बजार में कितने का यह प्रोड़क्स सेल करेंगे दोस्तों सामने बिना वोश किये बिना दोए यह माजा का फूर्ट का फ्लेवर आपको डाल के दिखाता हूं देखिए थोड़ा आगे का जो मट्रियल यह आपको ढуса देना इसमें जो आघे का मट्रियल निकले का मिल्क बेस लागव तीन-चार सेकेंड़ तक आपने सब्सक्तर का मट्रियल आपको झाले hiçbir करना है इसका बीदिंद यह जो दाना फेंचा शहीड़ें मेंके निकला है लेकिन आज ये मशीन के अंदर दोस्तों आपको मिल्क बेज मिल्क वाला मट्रियल आप कौन साइज इसकेंदर दाल सकते हो एक वीडियो के अंदर लाइव दिखाने वारे दोस्तों और लाइट टू लाइव आप प्रोड़क का प्रोसेसिंग निकाल सकते हो खड़े खड़े कस्टमर आता है तो एक सेकेंड का भी वेट करना नहीं है दोस्तों मशीन के अंदर से आप वाटर बेस मिल्क ब का आइस नो आपे मशीन में से निकाल सकते हो दोस्तों आइस का स्नो का फ्लेकस का कोलेटिक सा रखना है सौपर रक्ना है ठीक रखना है आप digitally display में से इसको set करके बना सकते हो अपने requirement के इसाप से IDEO के इसाप से Mac कर सकते हो दोस्तों machine के अदर दोस्तों heavy duty roller दिया गया है जिसके अंदर आइस जमाई रहता है दोस्तों अपने इसमें कोई भी material दालेंगे सिधा flex बनके डिस्क में बनना चालो हो जाएगा और सर्विंग के लिए त्रियार हो जाएगा दोस्तो फिलाल हमारे पास यहां पे मिल्क बेज मट्रियल पड़ा हुआ है दोस्तो आप देखिए मिल्क बेज मट्रियल हमने इसमें डाला हुआ है और हम सीधा आपके सामने लाइव टू लाइव ए प्लेटर इसके अंदर डालेंगे तकरीबन हम आपको इसका काउंट करके बता दें जैसे आप सौप्टी या स्क्री मशीन 7 रुपे का एक कौन बजार में बेशते हो तो उतना मट्रियल आपको इसमें लेना है आप देखिए जो मट्रियल हम 7 रुपे का बजार में बेशते हैं उतना आपको around only 80 ml जितना material हमने कपका लिये वो सीधा हमें ठोव अप करेंगे इसके अंदर टैंग में आप देखिए लाइव टू लाइव आपके सामने हम इसमें डाल रहे हैं आप देखिए दोस्तों यह डाल दिया हमने फ्लॉप कर दिया इसको 80 ml material के अंदर से अपने पास कितना snowflex बनके निकलता है आप देखिए यह breaking निकल रहा है पीसिस निकल रहा है अगर आपको इसके पीसिस बड़े करने है या चोटे करने है तो आप digitally इसको डिस्प्ले में से set कर सकते हो किस type का आपको flag बना के निकलना है इसमें आप देखिए आप देखिए इसा प्लेटर बना के कस्टमर को कटिंग करके थाली बनाके प्याली बनाके देखिए किसा role बन रहा है इसका QUALITY देखिए दोस्तों बेश्ट कॉलेटी का स्नौफलेक्स का कॉलेटी मिल्क बेजवला उपर से आप डेकोरेशन करके बजार में सेल कर सकते हो 6-7 रुपे का हमने मट्रियल दाला था उसमें कितना प्लेट पर आए देखिए यह है आप यह सोच सकते हो कि आप बजार में कितने एखे प्रोड़क सेल करेंगे दोस्तो अभी हम इसका क्वोलेटी तोड़ा बढ़ाएंगए हैं कि इस usability थिक करेंगे इसका अलग सेप का मट्रियल बनाएंगे दूसरा ये घूंडरेड़ मीले असमें घृटश का मट्रीयल में इसमें अब मोहों किना आफ हैं ले जोати मोприव कि अपको उप तुuld मतां पड़ा पड़ा रहा था छाबि ये पठी पत्ला होगी यह देखिए पठी का को लेटी देखिए पतला पतला रहा है पेले इसका पॉपार बंत कि आ रहा थे यहां पर हमारे पास डीस पड़ा हुआ अब देखिए अब इसका पट्टी देखिए अब किस टैप का रहा है एक डीस बनाने का खर्चा मैक्सिमम 10 रुपीस में गिरेगा बजार में 50, 60, 70, 80 रुपे तक यह बजार में आसानी से इसको सेल कर सकते हो दोस्तों आप देखिए अपना फ्लेक्स यहां पर बनके रेडी हो चुका है इसका आउटर रेशी पी आपको कुछ भी बनाना है इसके ओपर डेकोरेशन करना है तो इस तरह से आप टॉपिंस रेता है मेंगो श्टॉबेरी कोई पी टॉपिंस लगा के इसको डेकोरेशन कर सकते हो इस की बना टॉपिं जी हूँ देखिए हैं इस तरह का डेकोरेशन कर सकते हो इसमेंस आप डीखिया है उपार ट्रिंग़ डाल सकते हो चुय बेंग दालियो का बित्रुड नाल सकते हो यह दी कोई भी ड्रिंग डाल कि आप इसको अच्छे से अपने आइडियोलोजिस के इसाब से वेराइटीस बना के आसानी से बजार में देखे मैक्सिमम डेली दस से पंदरा हजार रुपे तक का प्रॉपिट कर सकते हो इतनी सी छोटी सी कॉमपे को पोटेबल मशिन लेके दोस्तों बहुत सारे ड्रिंग से जो भी आप फ्रॉडटक डाला के निकलेगा यह अगर अपने प्रॉडटक डाला तो आपको डायु निकलेगा तोब देखे दोस्तों, थोड़ा आगे का जो thema материal ये वो आपको जाने-देना ला है, इसमें जो आगे का material निकलेका bardzo बेजोला वो तीन चार सेकेंड टक अपने को जाने देना है अब देखिए उसके बाद हम लेना चाल उपर एगा अब देखिए यह मेंगो का मट्रियल आ रहा है अपने पास अब देखिए इसका भी कोलेटी छोटा करना है पतला करना है ठीक करना है बड़ी पट्टी करनी है या एकदम स्नो निकालना है अब देखिए मेंगो का स्नौ फ्लेक्स बनके निकला है अमने बिना वोस किये बिना दोए इसको चला है आपके सामने अब देखिए बहतरी इन कोलेटी का मेंगो का स्नौ फ्लेक्स निकला है आधा बोटल हमारे पास मेंगो का पड़ाता है यह आपका आधा बोटल एराउन तक्रीबन नो से दस रुपे का मट्रियल एक रुपे का इलेट्रिक सिती और एक से दो रुपे का कपी अडिस बारा से तेरा रुपे में आपको एडिस बनके तहियार होगा कोई भी फ्रूट टेस्क आप बनाते हो नेचरल जूस डालो मैंगो का जूस डालो अनार का जूस डालो सुगर गेंगा फ्रेज जूस बनाके कस्टमर को लाइव टू लाइव वेराइटी या क्वालेटी आप खिला सकते हो दोस्तों इसमें अब देखिए बहतरीन क्वालेटी का बनके तहिरा अभी भी आ रहा है इसमें मेंगो का देखिए और बनके रेडी ये इसका भी कॉलेटी देखिए आप देखिए ये चिपक नहीं किया दोस्तों आप देखिए ये उपर से आस्मान से जो बारिस गिरती है इससे बारिस गिर रही आप देखिए इसका स्नौफलेक्स देखिए इसका जूस फ्लेवर मेंगो का जूस का फ्लेवर पूर्ज का स्नौफलेक्स बनके निकलाए रात को बंद करना है जब आपना रात को दुकान शोप या बंद करते हो दोस्तों तो इसको वाश और क्लीनिंग कितने समय के अंदर आप कर सकते हो सबसे पहले डिस्प्ले में से इसको बंद करना है हमारे को नेक्स्ट में हमारे को यहाँ पे clean का option है धोना है उसका, साब करना है कितने समय में आप machine को धो सकते हो कितने समय में machine को clean कर सकते हो इसका भी live video में आपको बता रहे कि कितने समय में machine को धोया जा सकता है अभी हम यहां से इसका ढपको ऑन निकाल देने中共 मरे पासे झाल के चापमे डाल दे वाया है। एल करेक्ट को डाल देना है नेक्स्प्रॉसेष के लिए हमारे को वाटर का बाउल लेना है जो मसीन के साथ आपको बावल मिलते है इस तैप का इसमें वाटर भल लेना है इसको वाटर फिलप कर देना है आपको वाटर फिलप से अपने जो रोलर घुम रहा है अपना रणिंग इसको आपको वाटर डाल देना है इसको अच्छे से अपने वाश हो जाएगा आप देखि अब देखिए अच्छे से पूरा प्रॉपर ली धूल रहा है इसका रोलर आप देखिए वीडियो में आपको प्रॉपर दिख रहा होगा कि कैसे पूरा साफ हो गया पूरा वापी स्टील बेज आ गया है कि अब यह आ अब अब ना मसिन धूल के वह चुका है अब यह में भूमना डूलर घूमने को बंद कर देंगा यहां यहां से और अगे का थोड़ा प्लेड इसको भी वस्ट कर देंगे यहां पर वोश हो गया है ब्लेड भी अपना यह आपका मशीन क्लीन हो चुका है अभी और को चीज करने का जरूरत नहीं है यह तब को लेकर आउट सैट पर जाके गेंडी यह चोकडी यह वहां पर जाकर इसको अच्छे से दो देना है मशीन को कपड़ा लगा देना है कपड जरूरत नहीं है दोस्तो इजी तू ऑपरेट लाइव टू लाइव गिरा का या कोई भी प्रोड़क डाला लाइव टूलाइव श्लस बनाके स्नौ बनाके फ्लैक्स बनाके दिया कस्टमर को तो इस तरह की मशीन की ज्यादा डीटेल ज्यादा जानकारी के लिए दोस्तों लेकि नमबर पे कॉंटेक्ट करके हर एक डिटेल जानकारी फंक्शन ले सकते हो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को सेर कर दीजे यह बार वीडियो को लाइक कर दीजे दोस्तों और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फेस्बुक पे